दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि 25 की विभाजिता का नियम क्या होता है। देखिए 25 की विभाजिता का नियम कहता है लास्ट का दो डिजिट यानी लास्ट का दो अंक 25 से कटना चाहिए। लास्ट का दो अंक 25 से विभाजित होना चाहिए, विभाजित होना चाहिए। ठीक है, अगर लास्ट का दो अंक 25 से विभाजित हो जाता है, इसका मतलब वो संख्या 25 से कट जाएगी। जैसे मैं आपको देता हूँ सात पाँच दो तीन दो पाँच, ठीक है। ये देखिए लास्ट का दो संख्या क्या है, 25 है, तो 25 25 से भाग चल जा रहा है, है ना, पूरा पूरा काट दे रहा है इसको। इसका मतलब ये संख्या भी 25 से पूरी की पूरी कट जाएगी, विभाजित हो जाएगी। ठीक है, और एग्जाम्पल देखिए तीन पाँच छः सात आठ पाँच जीरो। देखिए लास्ट का दो अंक पकड़ते हैं तो पचास है, तो पचास पच्चीस से कट जाता है, पूरा का पूरा कट जाता है। इसका मतलब ये संख्या जो है पच्चीस से पूरी की पूरी विभाजित हो जाएगी। ठीक है, अगर कॉन्सेप्ट समझ में आया तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।